देखने में लग रहे हैं बिल्कुल महुत वार्टरिंग रेसिपी किसी के मुझे पानी आ जाए तो दोस्तों आज हम बनाएंगे बिल्कुल रेस्टोर्ण रेस्टाइल सिम्ला मेर्च और प्याश की सब्जी जो की बिल्कुल कम समान से बन जाती है और जट पर 10 मिट में सब् देखे घंवां दा सब्जी ने ने प्याश्य दाने रोट जाना आसान है और उल्कुल अलग तरीके से बन की सब्जी देखिए एक को कितनी ज़्यादा सब्जी बनी है उप्याज चमाटर को कार्ट कर लिए हैं आप ने ताजी दही ले ली है उसमें हम डालेंगे हल्दी प कर लेंगे बहुत अच्छे तरीके से मिला लेना है और मिला है कि इसे हम साइड में रख लेंगे और अब हम गयाज कडाई रखेंगे और उसमें डालेंगे एक चम्मच ऑईल बिल्कुल कम ऑईल में यूज करना है सबदी बहुत कम तिल में बन जाती है और यहां पे अब हम डालेंगे स्लाइस में कटे हुए इसे बहुत टॉस करना है वत्ता बस तेज आज वीडियम आज पेसे हम लगाता है चलाते हुए इधर सुधर टॉस कर लेंगे ताकि हलका कुक हो जाए और इसे हम निकाल लेंगे एक दूसरे बट वैसे भी सब्जी बहुत सौट टूर्टी फर्चे पक जाती है अब हम इसमें थोड़ा सा तेल और एट करेंगे आधा चमच या एक चमच के करीब इसमें हम डालेंगे एक चमच जीरा आधा चमच पंच फोरन जिसमें राई सरसो और सौंफ है इसे हम एट करेंगे इसमें अब हम डालेंगे एक छोटा सा चॉप क्या हुआ प्याज जो कि ग्रेवी में बनाने ही उसके लिए और इससे हम लगातार जलाएंगे जब तर से किसका कलर चेंज नहों जाए हलका गुलाब भी हो जाएगा तो अब हम यहाँ पर डालेंगे हरी मीर्च लहसुन और अद्रक का पेस्ट यह दद्रक कोटा हुआ पेस्ट है इससे टेस्ट बहुत ज़्यादा पढ़ जाता है और अब हम डालेंगे एक बार इक चॉप क्या हुआ टामाटर टामाटर से हमाई ग्रेवी बहुत अच्छी और गाढ़ी बनेगी और इससे हमें तब तर चलागे पकाना है जब तर से कि टामाटर हमारे इच्छा सॉप्ट नहों जाएं गल नहाएं इस आप ढखके भी पका सकते हैं कि देखिए यहाँ पर हमारे टामाटर अच्छे सॉप्ट हो गए हैं गल गया है और सारी चीज़े आप उसे मिल चुकी है अब हम यहाँ पर डालेंगे अपना दही का मिक्चर जोंने पहले से त्यार करके रखा था इसमें टाल के मिला लेना अच्छा से लगतार च और अब यह किनी वानेंगे सब्जी बहुत बहुत बनती है और जो भी खाया का तो सोचेगा कि कहीं आपने बाहर समंगवाया है लगे गेने की घर भी बनाया यह इसका इतना स्वात अलग रहता है बहतरीन अब हम इसमें डालेंगे टेश की अकॉर्डिंग नमक और इसे अ सारी चीज़ा आप उसने मिल चुकी हैं देखिए हमारी सब्जी अलमुस्ट तयार है अब हम यहां पर थोड़ा सा पानी डालेंगे सब्जीयों के लिए दाई वाला बैट था उसी में खोलके और लाश में डालेंगे अपना हाप क्या हुआ हुआ प्याज और सिमिला मिल्स इसे मिक्स कर देंगे और बस लाश में हम डालेंगे कसूरी मेति अधा चमस की करीब इसे हम क्रस्ट करके डालेंगे और अब सब्जीयों को ठक देंगे बस एक से दो मिल्ट बात देखी इस सब्जी बनके तयार है बिल्कुल आंग लगाने के लिए डाइन टेबल पर और करने वाला है कि जो भी खाएगा वो तरीप के विज़ा रहने पाएगा दोस्तों अगर रिसीपी पसंद आई हो तो लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब करें और दीखी कितनी हमारी लवावजार सब्जी बनके तयार है जिसे आप रोटी पर अठर पूरी के साथ एंजॉय कर सकते हैं